हेलो दोस्तों, आप सभी का अपने चैनल में एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, जैसा आपने देख लिया होगा, onion का पराठा मैंने लिख रखा है तो चलिए आज हम onion का पराठा बनाते हैं। तो दोस्तों, मैंने इसके लिए चार मैंने लिया था मीडियम साइज़ के प्याज, मैंने इसको पतले पतले साइज़ कट कर लिया धुल करके। तो आप भी ऐसे कर लें। और चलिए अब आगे की तैयारी आपको बताते हैं। एक कढ़ाई में तेल डाला है दो चम्मच, सरसों का मेथी डाल दिया है मैंने जीरा एक चम्मच और एक चम्मच हम धनिया को हाथ से थोड़ा क्रश कर लेंगे, डाल देने हैं इसको भी। और हींग डाल देना है फ्रेंड्स हमें एक चौथाई चम्मच और हमें ये राई डालना है। और फ्रेंड्स इसमें हम सौंफ डाल देंगे, इसको थोड़ा सा भून लेंगे। और इसके बाद इसमें हम हरी मिर्च डाल दे रहे हैं, तो तीखा अपने अपने अनुसार करें जैसा आपको पसंद हो। तो इसको थोड़ा सा भून लेंगे, हमें इसे जलाना नहीं है दोस्तों, बस हल्का सा करना है इसे। और फ्रेंड्स प्याज डाल के इसको दो से तीन मिनट हमें भून लेना है मीडियम फ्लेम पे। अब इसमें हम नमक स्वाद के अनुसार डाल देंगे और हल्दी पाउडर आधी चम्मच, इसको भून लेंगे दो मिनट। अब इसको हम कवर करके रख देंगे दो मिनट के लिए। हमें बहुत फ्रेंड्स को पकाना नहीं है, बस हल्का सा मुलायम हो जाए बस। देखिए हो चुका है ये। अब इसको थोड़ा देर हम भून लेंगे एक से दो मिनट। अब इसमें हम चार चम्मच बेसन डाल देंगे। तो टोटल हमने चार चम्मच डाला है फ्रेंड्स, ज़रूरत के हिसाब से कितना आपका प्याज गीला ना रहे, पराठा आराम से बन जाए। इसको चार पाँच तक भून लेंगे धीमी आंच पे। अब इसमें हम डाल देंगे धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर। तो एक चम्मच मैंने धनिया पाउडर डाला है और आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर। इसको भी भून लेंगे एक से दो मिनट। अब आगे फ्रेंड्स बताते हैं, आगे हम मेरा हो चुका है तो इसमें हम गैस को हमने बंद कर दिया है। आमचूर पाउडर डाल देंगे एक चम्मच और हरा धनिया। गैस को बंद करके डालिएगा ये सब चीज़ें और इसको बिल्कुल ठंडा होने के लिए रख दीजिए। ये बिल्कुल ठंडा हो चुका है देखिए। तो चलिए हम पराठा बना लेते हैं। तो फ्रेंड्स मैंने आटा पहले गूंद के रख दिया था आधे घंटे पहले। मैंने सिंपल आटा गूंथा, आप अजवाइन और नमक भी डाल सकते हैं जैसा आपको पसंद हो। तो आटा को थोड़ा मसल लेते हैं। देखिए फ्रेंड्स, आटा गूंदते समय दिखाना कोई मतलब नहीं था, इसलिए मैंने आटा गूंदते समय वीडियो मैंने नहीं बनाया। अब इसको देखिए लोई अपना जितना छोटा बड़ा आपको करना हो ले लेंगे और बेल लेंगे इसको। रोटी से थोड़ा मोटा रखना है क्योंकि हमें पराठा बनाना है। ये देखिए मैंने रख अपना डाल दिया मैंने प्याज को। फ्रेंड्स फैला देंगे जितना आपको डालना हो, बहुत ज़्यादा मत डालिएगा फ्रेंड्स, थोड़ा कम ही डालिएगा। देखिए इसको उठा उठा के कोने से हम चिपका देंगे। देखिए बिल्कुल तिकोना पराठा बनेगा हमारा। कुछ तिकोने बनाएंगे फ्रेंड्स, कुछ गोले वाले हम बनाएंगे, तो आपको जो पसंद हो आप वो बना लीजिएगा। तो इसको बेल लेंगे, बिल्कुल हल्के हाथ से बेलना है और इसको ज़्यादा दबाएं नहीं, नहीं तो ये फूक जाएगा। इस चीज़ का ध्यान दें, हल्के हाथ से ही बेलना है। फ्रेंड्स ये पराठा बनाइएगा, बहुत टेस्टी लगता है, मतलब आपको लगेगा ही नहीं कि आपके प्याज का पराठा खा रहे हैं। आप ज़रूर बनाइएगा एक बार। इसी तरह से हम और बना लेंगे, एक आपको बना के और दिखा देते हैं हम।
फ्रेंड्स, रोटी से थोड़ा मोटा रखना है। उसके बाद देखिए बेल लिया मैंने, अब इसको फैला देते हैं। फैला के इसको साइड साइड उठाएँगे हम और फिर तिकोना बना लेंगे। अगर आपको गोला वाला बनाना है तो सिंपल भर के जैसे हम आलू का पराठा बनाते हैं वैसे ही बनाइएगा। हल्के हाथ से इसको प्रेस कर देंगे और फिर आटा लगा के सूखा इसको हम हल्के हाथ से बिल्कुल बेल लेंगे। देखिए इसको बिल्कुल हल्के हाथों से बेलना है और फ्रेंड्स बहुत दबाइएगा नहीं। अब चलिए अपना हम तावा गर्म हो गया है मेरा। तो फ्रेंड्स मैंने स्पेशली ये पराठा के लिए ही तावा रखा है क्योंकि जल जाता है। इस पर हल्का सा ऑयल लगाएंगे और अपना पराठा हम डाल देंगे। तो थोड़ी देर इसका वेट करिए, थोड़ा सा एक तरफ हल्का सा हो जाएगा तब हम इसमें पलट के तेल लगाएंगे। तो चलिए इसको हम पलट देते हैं। बिल्कुल हल्का सा हुआ है, अब इस पर हम तेल लगा देते हैं और तेल लगा के हम इसको फिर से पलट देंगे। तो जैसा हम पराठा बनाते हैं दोस्तों वैसे ही हमें इसको बनाना है। तो देखिए इसको पलट देंगे, अभी दूसरी साइड भी तेल लगा देंगे। गैस को थोड़ा मैंने मीडियम रखा है। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बस इसको ऐसे फ्रेंड्स इसको मतलब थोड़ा थोड़ा हिलाते रहें उसी पर तावे पे ही, ताकि सारे तरफ से अच्छे से हो जाए। देखिए एक बन चुका है। आपको हम एक और बना के दिखा देते हैं। बाकी हम इसी तरीके से सभी पराठे बना लेंगे, गोला वाला भी ऐसे ऐसे तिकोने वाले भी। तो आपको जो पसंद हो आप वो बनाइएगा। तो बस इसको पलट देंगे और तेल लगा देंगे इसमें भी, और फिर से इसको हम पलट देंगे और फिर से इसको ऐसे ही हम सेक लेंगे। फ्रेंड्स ज़रूरी नहीं है कि सारे पराठे फूले हैं, उसके लिए टेंशन मत लीजिएगा। तो बस इसको भी ऐसे हम बना लेंगे। और फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आए हो तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। फ्रेंड्स आप लोग वीडियो भी नहीं पूरा देखते हैं तो अच्छा भी नहीं लगता फिर वीडियो बनाने में, लगता कोई देखता ही नहीं तो क्या मतलब बनाने का। चलिए फ्रेंड्स मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में, तब तक बाय बाय एंड टेक केयर।